गाइस ये है हमारे पास में वीवो का Y200 5G smartphone और इसमें जो कैमरा मिलता है आपको 64 मेगापिक्सल का OIS camera मिलता है। और आज की जो वीडियो है ना, इस वीडियो में आपको सारा कुछ कैमरे से रिलेटेड पता चलने वाला है। मतलब कि गाइस हम इस वाले फोन का कैमरा टेस्ट करने वाले हैं, वो भी डेली लाइफ में किस तरह से परफॉर्म करता है इस वाले फोन का कैमरा, आज के इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है। अब चलिए वीडियो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम एहसान है, आप देख रहे हैं Tech To Ahsan चैनल। तो स्पेक्स वगैरह की हम बात नहीं करेंगे, बाकी मैं आपको ओवरऑल बता देता हूँ। इसमें जो मेन कैमरा है वो आपको 64 मेगापिक्सल का OIS camera मिलता है और सेकेंडरी कैमरा है डेप्थ वाला, मतलब कि यार सेकेंडरी कैमरा पता नहीं क्यों चिपका देते हैं, मगर ये नहीं रहता तो देखने में अच्छा नहीं लगता ना फोन, इसलिए ये सेकेंडरी कैमरा है। और अब सेल्फी कैमरे की बात करें तो यहाँ पर जो आप सेल्फी कैमरा देख रहे हैं सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी है। अब जल्दी से हम चलते हैं आउटडोर और आउटडोर से कुछ फोटो और वीडियो वगैरह लेके आते हैं इसमें। तो गाइस मैंने कुछ फोटो वगैरह क्लिक कर लिया है यहाँ पर। अब आप देखेंगे स्क्रीन में आपको मैं दिखाते जाता हूँ और आप जज करते जाना और मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ में शेयर करते जाऊंगा। और हाँ, बीच में ही आपको वीडियो छोड़ के नहीं जाना है, आपको एंड तक देखना है, तब जाके कंक्लूजन पता चलने वाला है इस वाले फोन का कैमरा किस तरह से परफॉर्म करता है। तो सबसे पहले मैं आपको नाइट की फोटो यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ गाइस, जो कि हमने एक्सट्रीमली नाइट में निकाला था, मतलब कि एक भी कुछ लाइट नहीं थी यहाँ पर, और फिर भी हमने ये जो फोटो है वो निकाला था। अभी आप देखेंगे ये वाली जो फोटो है, अब यहाँ पर हमने ऑरा लाइट को ऐसा जलाकर निकाला था ये वाली फोटो, और पीछे साइड में ना बिल्कुल भी लाइट वगैरह नहीं थी और यहाँ पर इसने इतने अच्छे से कैप्चर किया है ये वाली फोटो को। और मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें कुछ भी लाइट नहीं थी। ये अभी आप देखेंगे ये बिना लाइट की है और ये लाइट की है, मतलब ये फ्लैश लाइट की है और ये ऑरा लाइट की पिक्चर है। यहाँ पर आप जूम करके भी देखेंगे तो इसमें डिटेल वगैरह तो नहीं आई है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि जो ऑरा लाइट है डेफिनेटली में वर्क करती है और इसका जो ऑरा लाइट है मतलब स्मार्ट है। आपको यदि बॉम्ब लाइट की ज़रूरत है तो ये ऑटोमेटिकली बॉम्ब लाइट में हो जाती है, या फिर आपको कूल लाइट की ज़रूरत है तो ये ऑटोमेटिकली कूल लाइट में हो जाती है ऑटोमेटिकली ही। अभी आप ये जो वीडियो देख रहे हैं गाइस, मैंने नाइट में इसे शूट किया था, मतलब कि देखो पीछे साइड में कुछ भी लाइट नहीं है, बाकी जो हमारा ऑरा लाइट है ना वही वाली बस लाइट चालू है। बाकी क्वालिटी तो अच्छी नहीं आएगी, यहाँ से देख सकते हैं आप। फोटो के लिए डेफिनेटली वर्क करेगा, मगर वीडियो आप इसमें शूट नहीं कर पाएंगे उतनी अच्छी जितना आपको चाहिए रहती है। सेकंड फोटो आपको मैं दिखा देता हूँ, ये हमारी पोर्ट्रेट फोटो है। पोर्ट्रेट फोटो में भी आपको ना अलग अलग जो पोर्ट्रेट है उसके फिल्टर है, मतलब वीवो इसे फिल्टर नहीं बोलता है, स्टाइल्स बोलता है। और ये जो डेफिनेटली ना इसके स्टाइल आपके लिए काम के होने वाले हैं, क्योंकि ये ना अच्छी फोटो क्लिक करता है रात में भी और लाइट के साथ में। और मैं आपको यहाँ पर बता दूं, इसमें ना आ, आपने फ़ोटो क्लिक कर लिया, अब फ़ोटो क्लिक करने के बाद में आप बोके को चेंज करना चाहते हैं, आपका सब्जेक्ट को, को ब्लर या फिर अनब्लर करना चाहते हैं तो वो भी कर पाएंगे। यहाँ पर आप क्लिक करिएगा और यहाँ पर आप देखो बोके वाला ऑप्शन मिल चुका है। बोके में क्लिक करने के बाद में इसका आप बैकग्राउंड ब्लर है कितना ज़्यादा करना चाहते हैं, कितना कम करना चाहते हैं, वो यहाँ से आप कर पाएंगे। अब गाइस आउटडोर की बात कर लेते हैं, तो आउटडोर में आप देखेंगे ये वाली जो फोटो है हमने सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल से ही क्लिक किया था और इसमें आप डिटेल देख सकते हैं, ये टू एक्स जूम के साथ में है और सनलाइट ऐसे हमारे चेहरे में ही आ रही थी, तो आपको इतने डिटेल इसमें देखने को मिलेगी।
और मैं यहाँ पर अभी आपको एक फ़ोटो दिखाने वाला हूँ जो कि सेकंड फ़ोटो है हमारी। ये फ़ोटो आप देख सकते हैं यहाँ पर, इसमें भी आपको डिटेल अच्छी खासी मिल जाती है। बाकी आप ना इसमें और भी ज़्यादा डिटेल चाहते हैं गाइस तो इसमें 64 मेगापिक्सल वाला कैमरा है, उसे मोर सेटिंग में जाना और इनेबल कर लेना, जिससे कि आपको ना मोर डिटेल वाली फ़ोटो देखने को मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं सेकंड फ़ोटो की। यहाँ पर आप जो फोटो देख रहे हैं ये पोर्ट्रेट में है। इसका जो पोर्ट्रेट है ना पर्सनली मुझे पसंद आया, क्योंकि गाइस ये जो पीछे साइड का बैकग्राउंड है अच्छे से ब्लर करता है ये, और एज डिटेक्शन भी आपको यहाँ पर अच्छी अच्छी देखने को मिल जाती है। मतलब कि आपके वो जो हेयर वगैरह होते हैं ना, कोई कोई में आपने देखा होगा ऐसा कट जाते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आई है, यहाँ से आप देख पाएंगे। बाकी किसी को जो वीवो का कलर साइंस है वो पसंद आता है, किसी को नहीं आता है। इसमें नेचुरली फ़ोटो की तो बात मत ही करना, क्योंकि जो वीवो के फ़ोन है ऐसा रेडी टू अपलोड वाली मिलते हैं, मतलब आपने फ़ोटो क्लिक किया और डायरेक्टली आप सोशल मीडिया में अपलोड कर सकते हैं, आपको एडिटिंग करने की ज़रूरत नहीं है। अब बोके मेरे को क्यों पसंद है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर बोके में जाना कैमरे फीचर्स में, और आपको चार से पाँच स्टाइल मिल जाते हैं। जैसे कि देखो पीछे का जो बटरफ्लाई टाइप का यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं बोके, और इसी तरह आप इसमें देख सकते हैं, इसमें ये गोल गोल आप फ्लावर वाला बोके आपको देखने को मिल रहा है। मतलब कि जो पीछे साइड का बोके है उसे आप चेंज करना चाहते हैं तो वो भी चेंज हो जाता है। अब यहाँ पर मैं आपको जो सेकंड फोटो दिखा रहा हूँ, ये वाली फोटो, ये वाली फोटो में यार बहुत ज़्यादा लाइटिंग कंडीशन ऐसे बिगड़ी हुई थी, क्योंकि जो हमारा चेहरे में पूरे लाइट मतलब पीछे साइड से लाइट आ रही थी और हमने ये वाली पिक्चर क्लिक किया है। मगर मैं इसकी यहाँ पर तो तारीफ करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर ना जो डायनेमिक रेंज है इसने इतने अच्छे से कंट्रोल किया है और हमारा सूरज पीछे साइड में है और फिर भी फोटो इतनी अच्छी आई है। यहाँ पर अब मैं आपको वीडियो दिखा देता हूँ वीडियो में किस तरह से ये काम करता है।
वीडियो शूट हो रही है ना, ये टेन एटी पी पे है और थर्टी एफ पी एस का ऑप्शन मिलता है इसमें, और हमें सिक्सटी एफ पी एस का तो ऑप्शन मिलता ही नहीं है। और जो आवाज़ अभी मतलब इसी वाले फ़ोन से आप सुन सकते हैं, और स्टेबलाइजेशन आप इसका देख सकते हैं कुछ इस तरह से है। और मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर चल के दिखा देता हूँ, तो इस तरह का आपको यहाँ पर डिज़ाइन मतलब कि स्टेबलाइजेशन देखने को मिल जाएगा। और बाकी यहाँ पर मैं जूम करूँगा तो कितना जूम होता है हम देख सकते हैं। जैसे कि वो आपको टावर देखने को मिल रहा है, यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा फोकस करने के बाद में। अब हम जूम करेंगे तो कितना ज़्यादा जूम होता है वीडियो के अंदर में वो देख पाएंगे। ये टेन एक्स तो मिलता है गाइस यहाँ पर, आ, ये जूम होते ही जा रहा है, होते जा रहा है। बाकी अब डिटेल भी आपको वीडियो के अंदर में दिखने वाली है ये।
तो गाइस यहाँ पर अभी आप जो वीडियो देख रहे हैं मैंने इसे ten eighty P thirty F P S में शूट किया था और इसमें ना कोई भी आ, जो ऑप्शन है सिक्सटी एफ पी एस का नहीं मिलता है। टेन एट्टी पी के साथ में आप सिर्फ थर्टी एफ पी एस में ही वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाते हैं। मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। देखो फोर के नहीं है तो कोई बात नहीं, मगर टेन एट्टी पी के साथ में सिक्सटी एफ पी एस तो वीडियो रिकॉर्डिंग क्वालिटी रहना ही था। और मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगा कि गाइस देखो हमारे चैनल में अनबॉक्सिंग वाली वीडियो भी मिल जाती है और आपको कैमरा टेस्ट वाली वीडियो भी मिल जाती है और कैमरे फीचर्स या फिर जो Tips And Tricks होती हैं मोबाइल के अंदर में वो सारे, मतलब एक मोबाइल की आपको सारी video A to Z video हमारे चैनल में मिल जाती है। तो इसलिए यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और हाँ, वीडियो में आप यहाँ तक आ गए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में इस वाली वीडियो को शेयर ज़रूर करना यदि वो वीवो में इंटरेस्ट है तो। अब हमने बात कर लिया ये 64 मेगापिक्सल की, अब हम बात कर लेते हैं सेल्फी कैमरे की। तो सेल्फी कैमरे में आपको मैंने बताया कि 16 मेगापिक्सल का आपको कैमरा मिलता है। सबसे पहले हम नाइट की बात करेंगे। अभी ये जो फोटो आप देख रहे हैं गाइस, नाइट में हमने शूट किया था और नाइट में शूट करने के बाद मतलब कि आप पीछे साइड में बिल्कुल भी ऐसा लाइट नहीं थी गाइस, पूरा नाइट का टाइम था। और यदि गाइस इंडोर में है आप और लाइटिंग कंडीशन अच्छी है तो आप देख पाएंगे इतने अच्छे से आपकी जो फोटो है वो आने वाली है। पोर्ट्रेट मोड में ये वाली फोटो मैंने क्लिक किया था। बाकी आप ये सेकंड फोटो आप देख सकते हैं फिल्टर के साथ में कितने अच्छे से इसने डिटेल वगैरह यहाँ पर कंट्रोल किया है। और एज डिटेक्शन भी आप देखेंगे पीछे साइड का आपको यहाँ पर अच्छा मिल जाता है। बाकी मैं कहना चाहूँगा कि जो इसका कलर साइंस है वो किसी को पसंद आ सकता है और किसी को नहीं आएगा। मतलब नेचुरली जिसको फोटो पसंद आती है नेचुरली वाली, उसको तो वीवो का वीवो का जो कैमरा है वो पसंद नहीं आने वाला है ये वाला, क्योंकि इसमें नेचुरल फोटो नहीं आती है। यदि आपको नेचुरल फोटो चाहिए तो ये फिल्टर और ब्यूटी मोड सारा कुछ आप हटा देना। और अब ब्यूटी मोड से मुझे याद आया, इसमें ना वीडियो के अंदर में भी ब्यूटी मोड मिल जाता है। और यहाँ पर आपको ना कैमरे के फीचर्स बहुत सारे मिलते हैं कैमरे के अंदर में। अब मैं आपको एक एक करके एक्सप्लेन करूंगा कैमरे के फीचर्स, तो हम ना जो आ, वीडियो है बहुत ज़्यादा लंबी बना देंगे और आपको लंबी वीडियो पसंद नहीं आती है। कैमरा फीचर्स वाली आपको वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है मैंने, कैमरा फीचर्स वाली वीडियो, आप इस वीडियो को देखने के बाद में उसे भी देख लेना। तो अब बढ़ते हैं आगे। अब मैं आउटडोर की बात कर लेता हूँ। आउटडोर में 16 मेगापिक्सल का जो कैमरा है कुछ इस तरह की डिटेल निकाल के ला देता है। आप देखेंगे इसका स्किन टोन तो बिल्कुल आपको पसंद नहीं आएगा, मगर आप पोर्ट्रेट में जैसे ही कर लेते हैं तो पोर्ट्रेट वाली फोटो आप देखेंगे इस तरह से आ, नीचे साइड में बाल के नीचे में इसने एज डिटेक्शन हमारा अच्छे से नहीं किया है, एज वगैरह डिटेक्ट नहीं किया है। बाल के नीचे में आप देखेंगे ब्लरनेस यहाँ पर देखने को मिल रहा है थोड़ा थोड़ा सा। अब ये सेकंड फोटो आप देखेंगे, सेकंड फोटो तो हमारी अच्छी आई है और हमने अलग अलग फिल्टर डाला हुआ है, इसलिए यहाँ पर ये अलग अलग स्किन टोन आपको देखने को मिल रही है अलग अलग फिल्टर के साथ में। यहाँ पर आप देखेंगे आउटडोर में, यहाँ पर देख, कान के साइड में आप देख सकते हैं एज अच्छे से इसने डिटेक्ट नहीं किया है कैमरा में। सेल्फी कैमरा इसका उतना अच्छा नहीं है, मतलब उतना अच्छा एज डिटेक्ट नहीं कर पाता है। यदि यहाँ पर थोड़ी सी लाइट कंडीशन है इधर उधर हो जाती है तो, बाकी लाइट कंडीशन अच्छी होती है तो ये अच्छा फोटो क्लिक कर लेता है। और यहाँ पर देखते जाओ आप, मैं कुछ फ़ोटो डाल देता हूँ फिल्टर के साथ में, जो कि हमने अलग अलग फिल्टर से निकाला था। अब मैं आपको ना फ्रंट कैमरे की यहाँ पर वीडियो डाल देता हूँ और आप इससे पता कर पाएंगे कि इसका जो फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल का कितने अच्छे से वर्क करता है।
सो गाइस, अभी ये जो वीडियो शूट हो रही है वो सेल्फी कैमरे से शूट हो रही है 1080p 30 FPS में। सन एकदम मेरे सामने ही है, तो आप यहाँ से स्काई के कलर वगैरह देख सकते हैं। और अभी मैं आपको स्टेबलाइजेशन भी बता दे रही हूँ। अभी मैं वॉक कर रही हूँ, देन मैं थोड़ा सा रनिंग वगैरह भी करती हूँ ना।
थोड़ा थोड़ा इसने बैकग्राउंड को ब्लर कर दिया है, मगर इसमें पोर्ट्रेट वाला कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है, मतलब कि आप पोर्ट्रेट में वीडियो शूट नहीं कर पाएंगे जो बाकी फ़ोनों में मिलता है ना, जैसे कि टी टू प्रो में, वैसा आपको यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है और इसमें आप पोर्ट्रेट वीडियो नहीं बना पाएंगे। तो ये था हमारा एक्सपीरियंस इस वाले कैमरे के साथ में, इस वाले फ़ोन के कैमरे के साथ में। और मैं आपको अब बता देता हूँ कि इस वाले फ़ोन को आपको कैमरे के लिए लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अब देखो यार सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का इसका कैमरा है जो कि अच्छा वर्क कर लेता है, मगर गाइस ये जो फ़ोन है ना बाईस हज़ार की बजट में आता है और इससे भी अच्छा आपको ना वीवो का ही मिल जाएगा फ़ोन, वो भी T two pro five G smartphone, मतलब कि वो आपको तेईस से चौबीस हज़ार में मिल जाएगा ऑफलाइन में, आप चेक कर लेना, जो कि इससे अच्छी वीडियो रिकॉर्डिंग करके दे देगा आपको फोर के में भी। और ये जो फ़ोन है ना फोर के में मतलब कि नहीं कर पाता है ये तो यार, फोर के की छोड़ो आप, ये ten eighty P sixty F P S में ही ओनली वीडियो रिकॉर्डिंग करता है। और वो जो टी टू प्रो है ना वो आपको फोर के थर्टी एफ पी एस में रिकॉर्डिंग करके देगा। तो वीडियो के मामले में बिल्कुल भी इस वाले कैमरे को आप कंसिडर मत करना यदि आप वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं इस वाले कैमरे से। तो, तो ये था आज का कंक्लूजन इस वाले फोन का कैमरा टेस्ट। और आपको कैसे लगी वीडियो, आपके लिए थोड़ी बहुत हेल्पफुल रही या नहीं रही, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में ये वाली वीडियो को जरूर शेयर करना। और हाँ, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। और इसी वाले फोन से रिलेटेड सारी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी या फिर यहाँ पर मैं एंड स्क्रीन में डाल देता हूँ, आप यहाँ पर भी क्लिक करके देख सकते हैं। Thanks for watching this video.